गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का Examkiबात यूट्यूब चैनल पर। आज है 12 December 2020 और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 12 December 2020 से जुड़े करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। साथ ही आज का हमारा टॉपिक है लाल बहादुर शास्त्री जी। कल के टॉपिक में हमने पढ़े थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी से जुड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में देखे जाते हैं, और आज हम पढ़ेंगे लाल बहादुर शास्त्री जी से जुड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे गए हैं। साथ ही आज की वीडियो के अंत में आप सभी के लिए एक छोटा सा टेस्ट है जिसमें कुल चार प्रश्न होंगे। आप सभी को इन चारों क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में देने हैं। चारों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो इनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। साथ ही आज की वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट आए उनको आपको नोट ज़रूर कर लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें कल के टेस्ट की। कल के टेस्ट का पहला प्रश्न था, संविधान की प्रस्तावना किस देश के संविधान से ली गई है। जब हमारे संविधान, जो हमारे देश का संविधान है, इसका निर्माण किया गया था तब इसमें कई देशों के संविधानों से तथ्य लिए गए थे। तो जो हमारा देश का संविधान है इसकी प्रस्तावना जो है ये अमेरिका के संविधान से ली गई है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि जो भारत का संविधान है इसकी प्रस्तावना अमेरिका के संविधान से ली गई है। तो इसका सही आंसर हुआ अमेरिका। वही अगर बात करें तो आपको दो इंपॉर्टेंट फैक्ट भी याद रखने हैं संविधान से जुड़े हुए। सबसे पहला आता है कि संविधान कब बनकर तैयार हुआ था। भारत का संविधान कब बनकर तैयार हुआ था, तो आपको डेट याद रखनी है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत यानी हमारे देश का संविधान बनकर तैयार हुआ था। इसीलिए 26 नवंबर को प्रत्येक वर्ष भारत में संविधान दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था कि संविधान दिवस कब मनाया जाता है, तो 26 नवंबर को मनाया जाता है। दूसरी डेट आपको याद रखनी 26 जनवरी 1950। 26 जनवरी 1950 इस दिन क्या हुआ था, तो जो हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ इसे अपनाया गया था। ठीक है दोस्तों, संविधान जो है इसे अपनाया गया था 26 जनवरी 1950 को। इसीलिए 26 जनवरी को कौन सा दिवस मनाया जाता है, तो गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। आपको दोनों डेट याद रखनी है। सबसे पहले 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान बनकर तैयार हुआ और उसके पूरे दो महीने के पश्चात 26 जनवरी 1950 को संविधान को अपनाया गया, इसलिए इस दिन गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। कल के टेस्ट का क्वेश्चन नंबर दो था, किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जाता है। महाभियोग जो ही एक प्रकार की प्रक्रिया होती है राष्ट्रपति को उसके पद से हटाने के लिए, तो ये इसका वर्णन किया गया है अनुच्छेद इकसठ में। आपको ध्यान रखना है कि जो अनुच्छेद इकसठ है हमारे संविधान का, इसमें लिखा गया है कि राष्ट्रपति को महाभियोग के द्वारा उसके पद से हटाया जा सकता है। महाभियोग में क्या होता है, इसमें होता है कि सबसे पहले तो एक बटा चार सदस्यों के द्वारा ये बात रखी जाती है कि राष्ट्रपति को पद से हटाना है। इसके पश्चात राष्ट्रपति को चौदह दिन का समय दिया जाता है, यानी कि चौदह दिन पहले उसको सूचना दी जाती है। उसके पश्चात यानी कि चौदह दिनों के पश्चात जो है बहुमत तैयार किया जाता है। अगर दो बटा तीन बहुमत मिल जाता है तो राष्ट्रपति को पद से हटा दिया जाता है। दोनों सदनों में दो बटा तीन बहुमत अगर मिल जाता है, दोनों सदन यानी कि निम्न सदन और उच्च सदन यानी कि लोकसभा और राज्यसभा, तो लोकसभा और राज्यसभा में अगर दो बटा तीन बहुमत मिल जाता है तो राष्ट्रपति को उसके पद से हटा दिया जाता है। तो ये लिखा गया है अनुच्छेद इकसठ में। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है कि राष्ट्रपति पर महाभियोग अनुच्छेद इकसठ के तहत चलाया जाता है।
क्वेश्चन नंबर तीन था कल के टेस्ट का, सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि बीएसएफ की स्थापना हुई थी एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को। एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ, सॉरी एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को हुई थी बीएसएफ यानी कि सीमा सुरक्षा बल की स्थापना। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय आपको याद रखना है, इसका मुख्यालय यानी कि सीमा सुरक्षा बल का मुख्यालय नई दिल्ली में। साथ ही आपको ये किसका जो लाइन याद रखनी है जो इसकी महत्वपूर्ण वो है जीवन पर्यंत कर्तव्य। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था कि जीवन पर्यंत कर्तव्य ये किसकी लाइन है? तो सीमा सुरक्षा बल की लाइन है, एक तरीके से स्लोगन है इनका, जीवन पर्यंत कर्तव्य। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। सीमा सुरक्षा बल की स्थापना हुई एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को, इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में और इसका स्लोगन है जीवन पर्यंत कर्तव्य। क्वेश्चन नंबर चार है, वेदों की ओर लौटो नारा किनके द्वारा दिया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कई बार एग्जाम में पूछा गया, तो आपको याद रखना है वेदों की ओर लौटो नारा जो है ये स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा दिया गया था। आपको याद रखना है स्वामी दयानंद सरस्वती, इनका वास्तविक नाम क्या था? इनका वास्तविक नाम था मूल शंकर। एग्जाम में जो है कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि निम्न में से किसका वास्तविक नाम मूल शंकर है, तो आपको याद रखना है स्वामी दयानंद सरस्वती जी का नाम था मूल शंकर। अब इनसे जुड़े आपको दो और इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं। सबसे पहला आता है कि इनके द्वारा ही अट्ठारह सौ पिचहत्तर में, अट्ठारह सौ पिचहत्तर में इन्होंने ही मुंबई में, मुंबई में आर्य समाज की स्थापना की थी। कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया कि आर्य समाज की स्थापना कब की गई थी? अट्ठारह सौ पिचहत्तर में की गई थी। किनके द्वारा की गई थी? तो स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा की गई थी। कहाँ पर की गई थी? तो मुंबई में की गई थी। तो आपको यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं। आर्य समाज की स्थापना हुई अट्ठारह सौ पिचहत्तर में मुंबई में। आर्य समाज के जो संस्थापक थे वे थे स्वामी दयानंद सरस्वती और इन्हों के द्वारा वेदों की ओर लौटो नारा दिया गया था। साथ ही इन्होंने सबसे इंपॉर्टेंट कि इन्होंने ही सबसे पहले अट्ठारह सौ छिहत्तर में स्वराज्य का नारा दिया था। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, आपको याद रखना है कि सबसे पहले स्वराज्य का नारा किन के द्वारा दिया गया था? तो सबसे पहले स्वराज का नारा दिया था स्वामी दयानंद सरस्वती ने और बाद में इसी नारे को अपनाया था बाल गंगाधर तिलक जी ने। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट और आपको याद रखना है कि सबसे पहले स्वराज का नारा किनके द्वारा दिया गया? तो स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा दिया गया था अट्ठारह सौ छिहत्तर में और बाद में इसे अपनाया था बाल गंगाधर तिलक जी ने। तो ये थे कल के टेस्ट के चारों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इन क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट, आपको ये सभी याद रखने हैं। अब चलते हैं हमारे टॉपिक पर। आज के हमारे टॉपिक में थे लाल बहादुर शास्त्री जी। लाल बहादुर शास्त्री से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपको याद रखने। सबसे पहला तो ये कि भारत के दूसरे प्रधानमंत्री बने थे। भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? भारत के पहले प्रधानमंत्री बने थे जवाहरलाल नेहरू जी। भारत स्वतंत्र हुआ उसके पश्चात 1950 से लेकर 1964 तक लाल बहादुर शास्त्री जी, माफ़ कीजिएगा, जवाहरलाल नेहरू जो थे ये प्रधानमंत्री थे। जब इनकी मृत्यु हुई उन्नीस सौ चौंसठ में 27 मई को, 27 मई उन्नीस सौ चौंसठ को जवाहरलाल नेहरू जी की मृत्यु हुई। उसके पश्चात भारत के दूसरे प्रधानमंत्री बने थे लाल बहादुर शास्त्री जी। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि भारत के दूसरे प्रधानमंत्री कौन थे, तो लाल बहादुर शास्त्री जी थे। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि उन्नीस सौ पैंसठ का भारत पाक के युद्ध के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे। क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कि उन्नीस सौ पैंसठ में भारत पाक युद्ध के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे, तो वे थे लाल बहादुर शास्त्री जी। एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि दलाई लामा द्वारा लिखित, तिब्बत के हैं दलाई लामा, आपने नाम सुना होगा दलाई लामा का, ठीक है दोस्तों, इनके द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी जिसका नाम था lesson in leadership. Lesson in leadership ये दलाई लामा के द्वारा लिखी गई है, लेकिन ये किन के जीवन पर आधारित है, तो ये लाल बहादुर शास्त्री जी के बचपन से लेकर इनके जो पूरा जीवन है तब तक जो है उस पर आधारित पुस्तक है। तो यहाँ से दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। पहला तो ये कि लेसन इन लीडरशिप किनके द्वारा लिखित पुस्तक है, दलाई लामा के द्वारा लिखित पुस्तक है। किनके जीवन पर आधारित है, तो लाल बहादुर शास्त्री जी के जीवन पर आधारित है। एक और क्वेश्चन बनता है कि जय जवान जय किसान नारा किन के द्वारा दिया गया था, तो जो जय जवान जय किसान नारा था बहुत ही फेमस हुआ था, ये लाल बहादुर शास्त्री जी के द्वारा दिया गया था इस युद्ध के समय। ठीक है दोस्तों, जय जवान जय किसान नारा लाल बहादुर शास्त्री जी के द्वारा दिया गया था। उनके तहत इस देश का जो उस समय विकास था, इसमें देश के जवानों और देश के किसानों का सबसे बड़ा हाथ था, यानी कि इनके द्वारा ही इस देश का विकास हो सकता है, उनका ये मानना था। तो उन्होंने लिखा था जय जवान जय किसान, ये इनका नारा था। तो आपको लाल बहादुर शास्त्री जी से जुड़े ये सभी क्वेश्चन याद रखने। भारत के दूसरे प्रधानमंत्री उन्नीस सौ पैंसठ के भारत पाक युद्ध के समय प्रधानमंत्री थे लाल बहादुर शास्त्री जी। दलाई लामा द्वारा लिखित पुस्तक है लेसन इन लीडरशिप, जो किनके जीवन पर आधारित है, लाल बहादुर शास्त्री जी के जीवन पर आधारित है। जय जवान जय किसान नारा किनके द्वारा दिया गया था, तो लाल बहादुर शास्त्री जी के द्वारा दिया गया था। तो ये हैं लाल बहादुर शास्त्री जी से जुड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको याद रखने हैं। अब चलते हैं आज के पहले प्रश्न पर। आज का हमारा पहला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय भारतीय महोत्सव, अंतर्राष्ट्रीय भारतीय महोत्सव 2020 का उद्घाटन किन के द्वारा किया गया है? तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय भारतीय महोत्सव 2020 का उद्घाटन किया है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम के लिए, और आपको याद रखना है कि अंतर्राष्ट्रीय भारतीय महोत्सव 2020 का उद्घाटन नरेंद्र मोदी जी ने किया है। क्वेश्चन नंबर दो है, जर्मन वॉच की ओर से जारी जलवायु प्रदर्शन सूचकांक रैंकिंग में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो हाल ही में जर्मन वॉच की ओर से जलवायु प्रदर्शन जलवायु प्रदर्शन सूचकांक रैंकिंग जारी की गई है, जिसमें हमारा देश भारत दसवें स्थान पर है। इंपॉर्टेंट और आप याद रखिएगा कि जर्मन वॉच की ओर से जारी जलवायु प्रदर्शन सूचकांक की रैंकिंग में भारत को दसवां स्थान प्राप्त हुआ है।
क्वेश्चन नंबर तीन है, नर्तक उस्ताद देबू का, ये नर्तक थे भारत के उस्ताद देबू का तिहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हुआ है। ये किस पदक से सम्मानित थे? तो ये पद्मश्री से सम्मानित थे। जैसा कि आप जानते हैं कि भारत के चार सर्वोच्च नागरिक सम्मान हैं। सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण है भारत रत्न, दूसरे नंबर पर आता है पद्म विभूषण, तीसरे नंबर पर आता है पद्म भूषण और चौथे पर है पद्मश्री। आपको एक क्रम याद रखना है, इस क्रम से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? भारत रत्न। भारत का दूसरे नंबर का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? पद्म विभूषण। तीसरे नंबर का है पद्म भूषण और चौथे नंबर का है पद्मश्री। तो पद्मश्री से सम्मानित किया गया था उस्ताद देबू को और हाल ही में इनका निधन हुआ है। ये भारतीय नर्तक थे, ये कथक और कथकली के, कथक और कथकली के महत्वपूर्ण या ऐसे कहें फेमस जो है नर्तक थे। कथक कहाँ का है? कथक उत्तर प्रदेश का है, कथकली ये दक्षिण में केरल का है। तो आपको याद रखना है कथक और कथकली ये नृत्य हैं, इनके उस्ताद देबू प्रसिद्ध नर्तक थे, इनका तिहत्तर वर्ष की उम्र में निधन हो गया है और ये पद्मश्री से सम्मानित थे। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर चार है, टाइम पत्रिका ने किन्हें पर्सन ऑफ द ईयर से सम्मानित किया है? तो हाल ही में टाइम पत्रिका ने जो बाइडेन और कमला हैरिस, इन दोनों को जो है पर्सन ऑफ द ईयर 2020 से सम्मानित किया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आने वाले एग्जाम में जरूर देखा जाएगा। ठीक है दोस्तों, आपको इनका दोनों का नाम याद रखना है। जो बाइडेन अमेरिका के वर्तमान में जो है राष्ट्रपति बनेंगे, जनवरी में चुनाव हो चुके हैं और ये घोषित हो चुका है कि जो बाइडेन राष्ट्रपति हैं। अब इनका जो है शपथ लेना बाकी है। तो जो बाइडेन राष्ट्रपति बनेंगे और कमला हैरिस उपराष्ट्रपति बनेगी अमेरिका की। तो इन दोनों को ही टाइम पत्रिका ने पर्सन ऑफ द ईयर 2020 से सम्मानित किया है। आपको इन दोनों का नाम याद रखना है। क्वेश्चन नंबर पाँच है, राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन को कब से शुरू किया जाएगा? तो केंद्र सरकार की ओर से राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन, स्वास्थ्य के लिए है ये मिशन, राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन, इसे कब से शुरू किया जाएगा? तो जनवरी 2021 से। इनके नया वर्ष आने वाला है तो अगले महीने में जनवरी 2021 में ही राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन को शुरू किया जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है। तो ये हैं 12 दिसंबर से जुड़े करेंट अफेयर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सभी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और इनको आपको याद जरूर रखना है। तो अब चलते हैं हमारे टेस्ट पर। बात करें आज के टेस्ट की, तो आज के टेस्ट का पहला प्रश्न है, शिवाजी उत्सव का प्रारंभ किन के द्वारा किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि अट्ठारह सौ पचानवे में शिवाजी उत्सव का प्रारंभ किया था, तो इसको प्रारंभ करने वाले कौन थे? निम्न में से किनके द्वारा अट्ठारह सौ पचानवे में शिवाजी उत्सव का प्रारंभ किया गया था? और इन्हीं के द्वारा अट्ठारह सौ तिरानवे में गणपति उत्सव का जो है प्रारंभ किया गया था। यानी इन्होंने ही, आपको बताना है कि वो कौन है, इन्होंने ही अट्ठारह सौ तिरानवे में गणपति उत्सव, अट्ठारह सौ पचानवे में शिवाजी उत्सव प्रारंभ किया था। तो इसका आंसर आप जरूर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर दो है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सू नहर किस देश में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको बताना है कि जो सू नहर है वो निम्न में से किस देश में स्थित है।
क्वेश्चन नंबर तीन है, एल्प्स पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? यूरोप में है एल्प्स, जिसे आल्प्स भी कहा जाता है, यूरोप में है एल्प्स पर्वत श्रृंखला। आपको बताना है कि इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम क्या है। क्वेश्चन नंबर चार है, निम्न में से कहाँ पर सबसे पहले उच्च न्यायालय बना था? निम्न में से वो कौन सा शहर है जहाँ पर सबसे पहले उच्च न्यायालय का जो है निर्माण किया गया था? सबसे पहले उच्च न्यायालय बने थे अट्ठारह सौ बासठ में। ठीक है दोस्तों, अट्ठारह सौ बासठ में भारत में अंग्रेजों के समय सबसे पहले उच्च न्यायालय का स्थापना की गई थी अट्ठारह सौ बासठ में। आपको बताना है कि इन निम्न में से वो कौन सा शहर है जहां पर सबसे पहला उच्च न्यायालय बना था इन चारों में से। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है और आपको बताना है। तो ये थे 12 दिसंबर से जुड़े करंट अफेयर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आज के हमारे टॉपिक में थे लाल बहादुर शास्त्री जी, उन पर जो क्वेश्चन बनते हैं वो हमने आज देखे थे, तो आपको वो सभी क्वेश्चन याद रखने हैं। साथ ही आज का टेस्ट, आज के टेस्ट के चारों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने। साथ ही आज के वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट आए वो आपको नोट ज़रूर कर लेने हैं, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी रहेंगे। तो अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। साथ ही वे सभी जो आज चैनल पर नए हैं उन्हें वीडियो अच्छा लगे, उपयोगी लगे तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे कि आने वाले वीडियो की तुरंत जानकारी आपको मिल सके। Thank you.